Welcome back guys. अभी जो आप वीडियो देख रहे हो, ये वीडियो जितना देखने में जितना अच्छा लग रहा है ना, उतना ही आसान है इस वीडियो को एडिट करना और बहुत ही बिल्कुल आसान से बनाना। तो करना क्या है, वीडियो को पूरा देखना है, तभी आप लोग एकदम क्लियरली समझ पाओगे, सीख पाओगे। मैं कोशिश करता हूँ एकदम बारीकी से बताने के लिए, और न्यू टेक्स्ट इफेक्ट वाला वीडियो है तो बहुत ही यूनिक है, कमाल का है। I hope कि ये वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा आपको और अच्छा लगा होगा। चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एक वीडियो का रिक्वायरमेंट होगा जो मिलेगा कहाँ पे, पिंटरेस्ट से आपको मिल जाएगा बहुत ही ईजिली। चलो मेरे पास वो वीडियो है, मैं पहले, पहले वीडियो को ऐड कर लेता हूँ। तो उसके लिए प्लस करोगे, नौ सोलह का रेशियो ले लो, सेवन ट्वेंटी थर्टी एफ से ब्लैक स्क्रीन लो, क्रिएट प्रोजेक्ट पे क्लिक करना है, ठीक है। यहाँ पे जो आपने वीडियो इंपोर्ट किया हुआ है, जो लिया हुआ है वीडियो को, वो वीडियो कैसे ऐड करोगे, तो यहाँ पे प्लस करके मीडिया वाला ऑप्शन पे जाके अपना गैलरी से इसको ऐड कर लोगे, ठीक है। और अगर आपको सेम वीडियो पे बनानी है तो आप मेरा Telegram ज्वाइन कर लो, वहाँ से बहुत ही ईजिली आपको मिल जाएगा, तो ले लेना वहाँ से। पहले आप ध्यान से देख लो, एकदम क्लियरली देख लो, समझ लो कि एस्थेटिक वीडियो कैसे बनाते हैं, कैसे टेक्स्ट एनिमेशन जो देख रहे हैं ना, वो लेफ्ट से भी आ रहा है और राइट से भी आ रहा है, तो बहुत ही यूनिक लग रहा है, बहुत ही अच्छा कॉम्बिनेशन है। तो चलो ध्यान से देखते रहो। चलो वीडियो को ऐड कर लेते हैं पहले। गाइस ये वाला वीडियो मैंने ऐड कर दिया है, ठीक है, सिंपल है, देख सकते हो ये कुछ इस तरीके से वीडियो है। सबसे पहला काम ये करना है कि ये जो वीडियो है, वीडियो पे क्लिक कर लेना है, ब्लेंडिंग एंड ऑपोसिटी पे जाना है और इसका जो ऑपोसिटी है इसको हम लोग को कम कर देना है, ठीक है। तो इसको हम लोग रखेंगे सिक्सटी फाइव परसेंट, ठीक है। अब आपको स्क्रीन पे टैप कर देना है, क्लियर है, देख सकते हो। दूसरा काम ये है कि इसमें ऑलरेडी गाने हैं, आपको गाना को सुनना है कि कहाँ से मेरा फर्स्ट लिरिक्स स्टार्ट हो रहा है और कैसे हमको लिखना है, कहाँ से स्टार्ट करना है, कौन सा फॉन्ट यूज़ करना है, तो सभी आपको बारी बारी से बताते जाऊंगा। ध्यान से देखोगे विदाउट स्किप किए हुए तो क्लियरली समझोगे। चलो सबसे मैं पहले अपना गाना फाइंड आउट कर लेता हूँ कि कहाँ से मेरा गाना स्टार्ट हो रहा है गाइस, ठीक है। तो गाइस सबसे पहला जो वर्ड है वो यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, लगभग सिक्स सेकेंड से स्टार्ट हो रहा है कि है तेरी इनायत, ठीक है। तो यहीं पे रखेंगे हम लोग, यहाँ पे प्लस पे क्लिक कर लेते हैं। यहाँ पे देखोगे तो डबल ए का एक ऑप्शन मिलता है टेक्स्ट का, ठीक है। टेक्स्ट वाला ऑप्शन पे क्लिक कर लो, यहाँ पे लिखना है है तेरी इनायत, ठीक है। है तेरी पहला वर्ड हम लोग ऊपर में लिखेंगे, इनायत को नीचे में लिखेंगे। लेफ्ट साइड के कॉर्नर पे देखो यहाँ पे चार पांच लाइन दिख रहे हैं, एक बार क्लिक करना है तो दोनों साइड से टेक्स्ट आपका बीचों बीच में हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद से कलर पे क्लिक कर लो, यहाँ से वाइट कलर को चूज़ कर लो। इसके बाद रोबोट रेगुलर पे जाओगे और आपको ये वाला फॉन्ट यूज़ करना है जो मैं यूज़ किया था, ये वाला फॉन्ट, ठीक है। देखो कितना काफ़ी लग रहा है, अच्छा लग रहा है, काफ़ी कमाल का।
अब आपको ओके पे क्लिक करना है। नेक्स्ट स्टेप में आपको क्या करना है, टेक्स्ट पे क्लिक ही रहेगा। बॉर्डर एंड शैडो पे जाओगे, ये जो फर्स्ट वाला पे सिलेक्ट रहता है, आपको सबसे नीचे वाला पे क्लिक कर देना है, यहाँ से इसको एनेबल कर देना है, बस इतना ही काम है। इसके बाद से आपको इस टेक्स्ट पे क्लिक करना है, इफेक्ट पे जाना है, ऐड इफेक्ट पे जाना है, टेक्स्ट पे जाना है, टेक्स्ट स्पेसिंग पे जाना है, स्टैंडर्ड सेटिंग को क्लिक करना है, ठीक है। अब टेक्स्ट स्पेसिंग पे जाने के बाद हल्का सा इसको इंक्रीज़ करना है फाइव परसेंट तक, ठीक है। फिर स्क्रीन पे एक बार टैप कर दो। अब ये पहला टेक्स्ट कहाँ तक है वहाँ तक आपको बाकी स्पीड की मदद से इसको बढ़ाना है, ठीक है। ये देख लो, ये पहला काम मेरा हो गया। इसके बाद से इस पर क्लिक करना है, इस टेक्स्ट को रखना कहाँ पे, वहाँ पे हम लोग को एडजस्टमेंट कर लेना है। तो सपोज it मैं इस टेक्स्ट को यहाँ पे रखना चाहता हूँ, दिखाना चाहता हूँ, ठीक है। पूरा वीडियो में मेरा यही साइज पे ये जो है फॉन्ट जो है रहेगा, ठीक है। अब हम लोग इसमें जो मेन इफेक्ट है वो सीखेंगे। तो इसके लिए इफेक्ट पे जाएंगे, ऐड इफेक्ट पे जाएंगे, टेक्स्ट पे जाएंगे, यहाँ से टेक्स्ट ट्रांसफॉर्म जो दिख रहा है ना, यहाँ पे क्लिक कर लो, ठीक है। इसके बाद स्टैंडर्ड सेटिंग को क्लिक करना है, टेक्स्ट ट्रांसफॉर्म को ओपन करना है। ध्यान से देखना है गाइस, क्योंकि ये है मेन इफेक्ट हम लोग का। रेंज का ऑप्शन मिलता है, रेंज पे क्लिक करना है। शुरू में एक प्लस लगा दो टेक्स्ट का शुरू में, और एकदम बीचों बीच में यहाँ पे गाइस बीचों बीच में एक प्लस लगाओ, ठीक है। जो दूसरा प्लस लगाए हो ना, इसको इधर से इंक्रीज करके पूरा का पूरा हंड्रेड परसेंट रख देना है, ठीक है। अब नीचे आ जाओ, फेस एंड पे कुछ भी नहीं करना है, ट्रांसफॉर्म पे क्लिक कर लो, यहाँ से कंपोनेंट को सिलेक्ट कर देना है, ठीक है। और ये आपका मैक्सियो लेटर सेलेक्ट होना चाहिए, ठीक है। अब ये ऑफसेट को यूज़ करना है, ठीक है। तो ऑफसेट बहुत लोग डायरेक्टली यूज़ कर देते हैं तो समझ में नहीं आता है देखने वाले को। मैं आपको बताता हूँ कि कैसे आपको समझ में आएगा। सबसे पहले ये जो ऊपर वाला देख रहा है ना, ये वाला देख सकते हो, इसको आपको शुरू यहाँ तक लेके चला है, ठीक है। और ऑफसेट पे क्लिक कर लेना है और ये देख सकते हो ये एक्स पे बाय डिफ़ॉल्ट रखता है, आपको एक्स को ही बढ़ाना है, ठीक है। अब ये जैसे हिलने लगे, अब एकदम टेक्स्ट का शुरू में जहाँ पे शुरू था वहाँ पे आ जाओ और इधर लास्ट में बढ़ा दो। एच आपको खाली दिखाई देना चाहिए यहाँ से, ठीक है। एच जो है हल्का सा दिखाई देना चाहिए, क्लियर है। ये हुआ परफेक्ट समझने का तरीका। अब अगर यहाँ से मैं डायरेक्टली बढ़ा देता, मुझे तो पता ही है, बट जो बनाने वाले हैं उनको कुछ डिफरेंट समझ में नहीं आता है। तो यहाँ से आपको डिफरेंट समझ में आ रहा है कि हम लोग राइट राइट में ले जाकर छुपा दिए थे, तो अब ऐसे करेंगे तो ऐसे आएगा, ठीक है। बट ये नॉर्मल जा रहा है, अभी आपको स्मूथ नहीं दिख रहा है। तो स्मूथ के लिए क्या करना है, नीचे आओगे अल्फ़ा पे क्लिक कर लो, अल्फ़ा को पूरा को पूरा माइनस में वन ट्रिपल जीरो कर दो, ठीक है। अब नीचे आओगे, ये ईजिंग वाला ऑप्शन पे ईजिंग को फुल कर दो, इजी ईज आउट को माइनस में हंड्रेड परसेंट कर दो। ओवरलैप पे क्लिक करना है, ओवरलैप पे क्लिक करने के बाद इधर से फाइव हंड्रेड आपको रखना है, ठीक है।
तो ओवरलैप को हम लोग इधर से 500 रखते हैं। अब ये टेक्स्ट देखोगे तो ये कुछ इस तरीके से आएगा, एकदम स्मूथ आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। ये पहला हो गया। है तेरी इनायत यहाँ से स्टार्ट हो रहा है गाइस, तो यहीं से आपको प्लस करना है, टेक्स्ट पे जाना है और इनायत लिखना है, ठीक है। एकदम ध्यान से देखोगे तभी आप लोग समझोगे। सेम टेक्स्ट को बीचों बीच में करने के लिए अलाइनमेंट क्लिक कर लो, कलर पे क्लिक करके इस बार हम लोग यहाँ से येलो कलर को चूज़ करेंगे। यहाँ से आपको डार्क कर सकते हैं, येलो कलर हम लोग को चाहिएगा इस येलो, ठीक है। तो इसको हम लोग येलो सेलेक्ट करते हैं, यहाँ से ओके कर लेते हैं और टेक्स्ट पे क्लिक रहेगा गाइस, सॉरी यहाँ से टेक्स्ट पे क्लिक कर रहेगा और ये फॉन्ट को यूज़ करना है। ओके पे क्लिक करते हैं, मूव एंड ट्रांसफॉर्म पे आके इस टेक्स्ट को हम लोग को यहाँ पे रखना है। पहले ये देख लो कहाँ पे टेक्स्ट आ रहा है, इसके बाद से यहाँ पे हम लोग रखते हैं कुछ इस तरीके से। इसको थोड़ा और छोटा बड़ा आप करना चाहे अपने हिसाब से आप कर सकते हो, ठीक है। इसको हम लोग बढ़ाएंगे स्पीड की मदद से, पूरा बढ़ा लेंगे, ठीक है। ये देख लो। अब इसमें भी हम लोग को स्पेसिंग लगाना है तो टेक्स्ट पे क्लिक करते हैं, इफेक्ट पे जाते हैं, ऐड इफेक्ट पे जाते हैं, टेक्स्ट पे जाएंगे, टेक्स्ट स्पेसिंग पे जाओगे, स्टैंडर्ड सेटिंग क्लिक कर लो, थोड़ा सा इंक्रीज कर दो, ठीक है, 5%। क्लियर है गाइस। अब इस पर क्लिक करना है, इफेक्ट पे जाना है, ऐड इफेक्ट पे जाना है, टेक्स्ट पे जाना है, टेक्स्ट ट्रांसफॉर्म पे जाना है, स्टैंडर्ड सेटिंग को क्लिक करना है। अब टेक्स्ट ट्रांसफॉर्म को ओपन करने के बाद रेंज पे जैसे शुरू में हम लोग प्लस लगाए थे, प्लस लगा देना है और लास्ट में एक और प्लस लगा देना है, ठीक है, लास्ट से थोड़ा पहले। और इसको भी हम लोग को 100% करना है। एकदम ध्यान से देखोगे इस तभी आप लोग क्लियरली समझोगे। जैसे हम लोग यूज़ किए थे ना, सब कुछ सेम तरीक़ा से यूज़ करना है, और नहीं तो एक काम आपको और भी कर देने से आपके लिए बेटर होगा, तो वही मैं करके आपको दिखा देता हूँ, थोड़ा शॉर्ट पड़ेगा, ठीक है। तो ये पहला पे क्लिक करके इफेक्ट पे जाएंगे, टेक्स्ट ट्रांसफॉर्म पे जाने के बाद थ्री डॉट पे क्लिक करके कॉपी इफेक्ट कर लो, ठीक है। अब ये जो दूसरा है ना, इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे आके थ्री डॉट पे आके पेस्ट कर देना है, ठीक है। तो टेक्स्ट स्पेसिंग दो बार हो गया, तो गाइस एक बार डिलीट कर दो। टेक्स्ट ट्रांसफॉर्म को ओपन करते हैं, रेंज वगैरह सब कुछ सेम है। हम लोग को इधर जो है ना, ये जो देख रहे हो ना आप, इधर में एक ऑप्शन मिल जाता है ट्रांसफॉर्म में, ये ये वाला जो ऑप्शन देख रहे हो ना, ऑफसेट वाला, ऑफसेट पे क्लिक कर लो, सब कुछ आपका सेम है। ये जो वैल्यू है 467 हो गया है, इसको अब आपको इधर से कम करने हैं, ठीक है। यहाँ से आप रखोगे तब आपको क्लियरली समझ में आएगा। इधर से आपको कम करने हैं, माइनस में करने हैं, ठीक है। अब इसको हम लोग पूरा का पूरा अंदर लेके जाएंगे, ये देख लो यहाँ ते, यहाँ से ये देख लो, यहाँ से हल्का दिख रहा है। बस ये काम आपका जो है, अब आपका काम जो है कम्प्लीटली बन के रेडी हो गया। I hope कि यहाँ तक क्लियर समझे होंगे। पहले वाला टेक्स्ट ट्रांसफॉर्म को हम लोग डायरेक्टली ऐड कर दिए हैं ठीक है। और वहाँ से जो ऑफसेट में पहले वाला में प्लस में था तो दूसरे वाला में हम लोग इनायत जो जिसमें वर्ड लिखे हैं, जिस वर्ड जिसमें हम लोग इनायत लिखे हैं उसमें हम लोग माइनस में कर दिए, बाकी सब कुछ सेम ही रखे हैं, ठीक है। अब है तेरी इनायत, ये पहला वर्ड आपका कम्प्लीटली बन के रेडी हो गया है। अब आपको करना क्या है, दूसरा लिखने के लिए इन दोनों को सिलेक्ट करो, यहाँ से कॉपी टू लेयर कर लो, यहीं से आपको क्लिक करना है, पेस्ट टू लेयर करना है और जो भी आपका दूसरा वर्ड है, दूसरा वर्ड यहाँ पे पहले में लिख दो और उसके बाद वाला जो वर्ड है इसके बाद यहाँ पे दूसरे वाला में यहाँ पे लिख दो। क्लियर है गाइस? तो आई होप कि एकदम क्लियरली समझे होंगे यहाँ तक। अब एक पूरा जब टेक्स्ट लिख लोगे ना तब आपको एक काम करने हैं, ठीक है, प्लस करने हैं और एक शेप ले लेना है, थ्री डॉट पे क्लिक करके फुल कंपोजिशन एरिया क्लिक कर दो, एकदम लास्ट तक चले जाओ स्पीड की मदद से। अब इस पर क्लिक करना है, एक इफेक्ट लगाना है, तो इफेक्ट पे जाओगे, ऐड इफेक्ट पे जाओगे, यहाँ पे सर्च करोगे कॉपी बैकग्राउंड, ठीक है, आ जाएगा, सिलेक्ट कर लो, स्टैंडर्ड सेटिंग क्लिक कर लो, इसको बंद कर दो। फिर से ऐड इफेक्ट पे क्लिक करेंगे, प्रोड्यूसर पे जाएंगे, सिंपल स्टार्टरी फील्ड को क्लिक करेंगे, स्टैंडर्ड सेटिंग को क्लिक करेंगे। अब इसके शुरू में आ जाओ, जो हम लोग शेप लगाए हैं ना, इसके एकदम शुरू में, शुरू में एक प्लस लगा दो, एकदम लास्ट में एक प्लस लगा दो। अब इसको हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा 200 के करीब इधर से बढ़ा लेंगे और बाकी का काम आपका कम्प्लीटली बन के रेडी हो गया। एक बार मैं साउंड को ऑफ करता हूँ और थोड़ा सा वीडियो प्ले करके आपके सामने दिखा देता हूँ। तो देखो कितना यूनिक, कितना इफेक्टिव और ज़बरदस्त टेक्स्ट एनिमेशन वीडियो बन के आपका रेडी हो चुका है। तो थैंक यू सो मच इस वीडियो को देखने के लिए। आई होप कि ये वीडियो आपको बहुत ही पसंद आया होगा, एकदम इंजॉयली सीखे होंगे, समझे होंगे और काफ़ी पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना और कमेंट में जाके एक प्यारा सा कमेंट करना कि वीडियो कैसा लगा और नेक्स्ट कौन सा वीडियो आपको देखना है, किस टॉपिक पे आपको वीडियो देखना है। थैंक यू सो मच इस वीडियो को देखने के लिए। इस वीडियो को सेव करने के लिए शेयर वाला ऑप्शन पे जाओगे, वीडियो सेलेक्ट रहेगा, यहाँ से एक्सपोर्ट कर दोगे, वीडियो आपका गैलरी में सेव हो जाएगा गाइस।